दोस्तो हम सभी लोग smartphone users हैं लेकिन क्या आपका smartphone really smart है क्योंकि phone तभी smart होगा जब उसके उपर कुछ अच्छे smart apps है आज के वीडियो में 5 ऐसे apps बताऊंगा जो आपके smartphone को और भी ज्यादा smart कर देगा आप देखते रहिए दोस्तो आगे बढ़ने से पहले subscribe जरूर कर लीजेगा bell icon पर क्लिक करना ना भूले और हमारे giveaway को सिर्फ एक दिन बाकी है तो जरूर participate कीजेगा तो दोस्तो हमारे list में सबसे पहला app है health related जी हाँ क्या आपका smartphone आपके heartbeats count कर सकता है नहीं कर सकता है लेकिन अगर आपने instant heart rate app ड जोड़ा ज्यादा fast heart beat कर रहा है तो मैं यह app इस्तेमाल करता हूँ जी हाँ आप चेक कर सकते हैं आपका heart beat क्या है और इसकी accuracy near perfect है the app का नाम है instant heart rate app तो यह देखिए मैं अभी खोलता हूँ instant heart rate जैसे ही आप खोलेंगे आपका जो पीछे का light होगा वो चालू हो जाएगा आपको सिर्फ camera के ऊपर आपका index finger रखना है यह देखिए और वो count करने लग जाएगा एक 10 second तक count करेगा वो और फिर आपको बताएगा यहां एड्स है 67 BPM इसका मतलब 67 hearts और beats per minute heart beats per minute तो मेरा जो है वो है 67 आप हमें बताइए यह app install करके आपका क्या है दोस्तो इस app का एक premium version भी है लेकिन मुझे नहीं लगता उसकी कोई जरूरत है आपको simply आपका heart beat चेक करना ह है तो यह instant heart beat जो app है जरूर इंस्टाल कर लीजेगा दोस्तो लिस्ट में जो दूसरा app है वो है text stats इसका मतलब आप अगर बहुत जादा SMS भेज रहे हैं या बहुत सारे messages भेजते हैं या receive करते हैं तो यह जो app है आपको exactly बताएगा कि आप कितने words per average use करते SMS के लिए कितने SMS बेजते हैं कौन से दिन पर बेजते हैं सुन्दर से graphical user format में वो बताएगा यह app चलिए खोलते हैं यह देखिए पाई चार्ट आ गया है इसमें पहले सबसे पहले बता रहे है कि मैंने is यह word 13% इस्तेमाल किया your 13.5 for 12.4 यह सब received messages लिक है words per message received जो होते हैं वो 23 words होते हैं characters 4.9 Day of the week Sunday सबसे ज्यादा SMS वाला दिन जब मैं ज्यादा receive करता हूं कितने SMS at an average per दिन आते हैं तो Sunday सबसे ज्यादा और Tuesday सबसे कम hour of the day किसने बेजे हैं सबसे ज्यादा messages sent का भी send messages के लिए भी वो exactly same बताता है तो overall यह जो app है अगर आप ज्यादा SMS इस्तिमाल करते हैं और आपको जानना है कि भी मैं कब ज्यादा SMS यूज करता हूं किसको बेजता हूं क्या बेजता हूं कौन से घंटे को बेजता हूं वो सब इस app से आपको पता चल जाएगा दोस्तों तीसरा जो app है वो मुझे बहुत पसंद आता है और मैं तो इस्तेवाल करता हूं क्योंकि मैं बहुत जबरदस्त सोता हूं और सुबह उठने के लिए मुझे प्रॉब्लम होती है अलार्मी नाम का जो app है वो ensure करता है कि मैं बेड से बाहर निकलूँ एक बार अलार्मी बज गया तो मुझे उठना ही पड़ता है वापिस मैं सो नहीं सकता हूं स्नूज नहीं कर सकता हूं कुछ नहीं उठना ही पड़ता है लेकिन उसमें बहुत सारे options है मैं आपको दिखा तो यह जो app है अलार्मी बहुत ही अच्छा है चलिए देखते हैं अभी मैं यह अलार्मी एप है मैं अभी एक नया अलाम सेट करता हूं चलिए सेट करता हूं सुबह साथ बचके दो मिनिट का मुझे रिपीट नहीं चाहिए ओके लेकिन इसमें जब मैं सेट करता हूं तो आपको दिखता है अलाम आफ मेथर्ड इसका मतलब आप अलाम आफ कैसे करेंगे डिफॉल्ट तो सिर्फ आप तच कीजिए वह बंद हो जाएगा उसके बाद में एक ऑप्शन है टेक पिक्चर तो आपको पिक्चर लेके सेव करना पड़ेगा उसी के बाद में आप उपन क तीसरा है शेक करके बंद कर सकेंगे तो यह चाल चौत अंप नीं से जाकते तो आपका बेंज ज्यादा काम नहीं करते है मैट का प्रबլल में जब औилась सॉल करने जाएंगे तो आपका ब्रेन अलर्ट हो जाएगा और इमीजेटली जग जाएंगे यह जो है यह बहुत इंपोर्टेंट तो मैच का जो है वह अलाम टरन आफ करने के लिए बहुत ही अच्छा मेथड है दोस्तो एक बात बोलता हूं मैं अलार्मी एप सबसे बेस्ट अलाम एप है आप कौन सा भी दूसरा अलाम एप ट्राइप कीजिए लेकिन अलार्मी जरूर ट्राइप कीजिए आइम शूर यह गोइन तो लाइक दोस्तों चौथा एप हैं मैजिक पिन आगे बढ़ने से पहले बता दूँ यह सब एप्स के यह एंड्रोइड एप्स है सब एप्स के लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिये हुए हैं अगर कोई भी आपको अच्छा लगता है तो आप जाके क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं तो चलिए देखते हैं यह इस्तेमाल किया है और उन्होंने मुझे रिकमेंड किया कि तुम्हारे आप वाले वीडियो में जरूर लोगों को बताईएगा या व्यूवर्स को बताईएगा इसलिए मैंने यह एप दिया हुआ है है magic pin यह basically जब आप खोलेंगे तो जो भी restaurant में जाएंगे यह देखिए claim claim deal दोस्तों वह GPS के हिसाब से जिदर भी आप बैठे है कोई restaurant में बैठे है hotel में बैठे है उदर के आजु-बाजु के सब restaurants और hotel लिस्ट करेगा और फिर आप क्लेम कर सकते हैं और क्लेम करने के बाद आपको क्या करना है एक सेल्फी क्लिक करनी है जो बिल होगा उसका फोटो लेके अपलोड करना पड़ेगा और कम से कम आपको 30% कैश बैक मिलेगा तो यह जो अप है बहुत ही सिंपल है यूज करने के कर सकते हैं और बहुत सारे कूपन्स और डील्स भी मिलते हैं आपको तो यह मैजिक पिन जरूर ट्राइक किजिएगा क्योंकि आप बहुत सारे पैसे बचा सकेंगे तो दोस्तों अगर आपको विंडोज वाला फील आपके एंड्रोइड फोन के अंदर चाहिए तो लीना ल दिखेगा यह सब जैसे आपके मैकिन टॉश के अंदर होता है वैसे ही अभी इदर बहुत ही छोटा है बेसिकली यह आप कास्ट कर सकते हैं बड़े स्क्रीन के ऊपर मतलब टीवी के ऊपर या आपका बड़ा स्क्रीन जो होगा उसके ऊपर अभी आप फोल्डर ओपन कीजि और Windows is not optimized छोटे स्क्रीन के लिए लेकिन अगर यहीं आप कास्ट करेंगे बड़े स्क्रीन के ऊपर और अगर आप माउस ब्रूटूथ के तुरू अटैच करेंगे तो आपको completely feel आएगा एक Windows का यह browser खुल गया दोस्तों यह apps खुल गये यह देखिए जैसे Windows में होते हैं वै Music, Movies, सब folders आपको दिखा देगा जैसे मैंने कहा यह novelty app है अगर बड़े स्क्रीन पर आप कास्ट करते होंगे बार बार और आपको Windows का feel चाहिए तो आप यह इस्तिमाल कर सकते हैं वरना यह app इतनी useful नहीं है सिर्फ लोगों को आप दिखा सकते हैं आप देखो मेरा जो Android phone है वो अब Windows के जैसा दिखता है जी हां यह है हमारे पांच apps novelty apps कुछ अच्छे थे कुछ आपको बुरे लगे होंगे लेकिन वह जो पहले तीन apps है आप जरूर try कीजेगा चौथा app try कीजेगा अगर आपको पैसे बनाने है और पांचवा app आप try कीजेगा अगर आपको Windows आपके हमें बता सकते हैं ऐसे कुछ apps अगर आपके पास है तो हमें comments में जरूर बताईएगा शायद अगले वीडियो में हम आपके नाम के साथ उस app को भी feature करेंगे दोस्तों इस वीडियो में इतना ही अगले वक्त तक के लिए